नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि कीटो सोप का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, कीटो सोप को कैसे लगाना चाहिए और कीटो सोप की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि कीटो सोप को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। कीटो सोप एक एंटीफंगल दवा है। कीटो सोप का उपयोग त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर, त्वचा पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर और सिर की त्वचा में डैंड्रफ होने पर कीटो सोप का उपयोग किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली, त्वचा में जख्म और त्वचा का सूखी पपड़ी बनकर उतरना आदि लक्षण त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर दिखाई देने लगते हैं और सिर में डैंड्रफ की समस्या होने पर सिर की त्वचा से सफ़ेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंड्रफ की वजह से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं। कीटो सोप त्वचा के फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और सिर में डैंड्रफ को ठीक करने में मदद करती है और फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन व डैंड्रफ को होने से रोकने में मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में कीटो सोप की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में कीटो सोप की वजह से त्वचा में जलन, खुजली, त्वचा में रेडनेस, सूजन, बालों में सूखापन होना, बालों का पतला होना और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को कीटो सोप को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना होती है तो ऐसे व्यक्तियों को कीटो सोप को नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि कीटो सोप को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। कीटो सोप को लगाने से पहले आपको अपनी त्वचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए। उसके बाद कीटो सोप को अच्छी तरह से प्रभावित एरिया पर लगाना चाहिए। कीटो सोप के अच्छी तरह झाग बनने के बाद कीटो सोप को दो मिनट से लेकर तीन मिनट तक त्वचा पर लगाकर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद कीटो सोप को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि कीटो सोप को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। कीटो सोप को नॉर्मल साबुन की तरह लंबे समय तक नहीं लगाना चाहिए। कीटो सोप को लगातार चार सप्ताह से अधिक लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। कीटो सोप को आँख, नाक और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। यदि गलती से कीटो सोप आंख, नाक या मुंह में चला जाता है तो आपको कीटो सोप को तुरंत ही पानी की मदद से धो लेना चाहिए। त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई चोट लगने पर कीटो सोप का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए कीटो सोप को लगाना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए कीटो सोप को लगाना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर स्तनपान करा रही महिलाओं को कीटो सोप को लगाने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कीटो सोप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।